हेलो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं media.net और google adsense के बारे में इसके बारे में दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बिस्तार में बताने वाला हूँ तो प्लीज इस वीडियो को शुरू से लेकर आकरी तक जरूर देखें तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं मेरा नाम है इसराइल और आप देख रहे हैं टेकनोलोजी टिप्स इसराइल जरा इस वीडियो को लाइक केजिए और हमारे चैनल को सस्क्राइब केजिए साथ ही साथ ये गंटी की निसान को दबा लीजिए और हमारे लेटिस्ट वीडियो का लुक्त सबसे पहले उठा लीजिए जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि हमने रिसेंटली वीडियो में बताया है कि किस तरह से क्विकली आप लोग मीडिया.net के ओपर अप्रूबल ले सकते हैं अगर आप लोग मीडिया.net के ओपर अप्रूबल लेना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं डाल दूँगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग उसे देख लीजिएगा देखने के बाद आप लोग आसानी के साथ अपने वेबसाइट को अप्रूब करवा सकते हैं मीडिया.net के ओपर ठीक है तो चलिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं Google AdSense और मीडिया.net के बारे में यहाँ पर आपको हम बताने बाले हैं तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं Google AdSense के बारे में Google AdSense यहाँ पर काम कैसे करता है Google AdSense CPC के ओपर वर्क करता है ठीक है अगर आपके वेबसाइट को अप्रूबल मिल जाता है आपके वेबसाइट के ओपर एड दिख रहा है तो लोग उसको आ रहे हैं देख रहे हैं Google AdSense में होता है क्या कि अगर कोई जान बूच के किलिक करता है तो आपके AdSense account को भी वहाँ पर डिसेबल कर दिया जाता है ठीक है यह बहुत बड़ा प्रॉबलम है Google AdSense के साथ अब बात कर लेते हैं Media.net के बारे Media.net में होता है क्या है दोस्तों कि अगर आपका website वहाँ पर अप्रूब हो जाता है और आपके site के उपर वहाँ पर एड़ दिख रहा है तो लोग आ रहे हैं एड़ देख रहे हैं और Media.net आपको impression का पैसा देता है यानि आपके website के उपर जतना भी impression होगा उसको count करेगा RPM में और उसके बाद आपको आपके dashboard में दिखाए देगा लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक समस्या यह है कि Media.net रियल टाइम count नहीं करता है यह लगभग 24 घंटा delay है ठीक है यानि आज जो भी काम हुआ आपके site के उपर वो कल दिखेगा इसलिए लोग यहाँ पर परिशान हो जाते हैं कि भाई हम तो यहाँ पर देख रहे हैं impression इतना आ रहा है यह आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पर तरनिंग कुछ है ही नहीं लेकिन RPM के उपर जो वर करता है यह Media.net high RPM मिलता है आपको 2$, 3$, 4$ के आसपास का RPM मिलता है ठीक है अगर impression अधीक मातरे में आता है तो दिन भर में आप लोग कम से कम अगर आपके site के उपर 2000 impression भी अगर आ जाता है तो एक दिन में कम से कम 8-10$ आपको वहाँ पर दे दिया जाएगा और यहाँ पर होता क्या है दोस्तों कि Media.net के उपर जैसे मालिज आपको approval मिल जाता है तो Media.net का ad जैसे आप लगाईएगा तो Media.net आपके website को अच्छी तरीके से analyze करेगा कम से कम 10-15 दिन लग जाता है तब आपके content के हिसाब से वहाँ पर ad देखने को मिलेगा यानि आपका website जिस topic से related होगा उसी topic से यानि matching content ad वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यह सबसे बड़ी खासियत है वहाँ पर earning generate अधिक मातरे में होता है यह तो आप जान लीजिए और यहाँ पर दोस्तों media.net को इंडिया में इसलिए लोग यूज नहीं करते हैं क्योंकि यहाँ पर media.net जो है बिंग और याहू का admin network है और यह US Canada में बिंग और याहू जाजेतर सर्च किया जाता है इसलिए यहाँ पर लोग इसके ओपर अतना दिमाग नहीं लगाता है Google AdSense इंडिया में अधिक मातरे में लोग यूज करते हैं अगर आपके website के ओपर US, Canada वगरे से traffic आता है तो यह बहुत अच्छा है यहाँ से आप लोग अच्छा खासा earning कर सकते हैं अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि बहुत लोग यह भी बोल रहे थे कि सर देखिए माली जे Google AdSense में एक वर हम अप्रूबल ले लेते हैं किसी website के ओपर तो हम वहाँ से add unit generate करके जितना चाहो उतना site के ओपर हम add दिखवा सकते हैं यहाँ पर दिखा सकते हैं जी नहीं यहाँ पर नहीं दिखा सकते हैं लेकिन एक ही testboard के ऊपर आप दूसरे website को भी add कर सकते हैं लेकिन अप्रूबल लेने के लिए आपको वहाँ पर wait करना पड़ेगा वहाँ पर अप्रूबल जब हो जाएगा तो दोनों सवाल कर रहे थे कि बहुत लोग हमसे भी सवाल कर रहे थे कि फिरी होस्टिंग मिल जाएगा ठीक है लेकिन आपका टॉप लेवल डॉमेन होना चाहिए जैसे दोस्तों यहां पर दे सकते हैं कि हमने टॉप लेवल डॉमेन के ओपर अप्रूबल लिया और होस्टिंग हमने यूज किया ब्लोगर का फ्री वाला मैं उमीद करता हूं कि आप लोग समझ गये होंगे कि मीडिया डॉट नेट और गूगल एटसंस में क्या डिफ्रेंस है यह कैसे काम करता है और हम लोगों को इस पर काम करना चाहिए या नहीं चाहिए और मीडिया डॉट नेट का जो भी माली रिवेन्यू बनेगा तो मैं उससे रिलेटेड वीडियो लाइफ प्रूप आपके सामने लाऊंगा ताके दोस्तों आप लोग तो आसा मोटिवेट हो सकें और आप लोग इस तरह भी आ सकें और यहां पे दोस्तों मुझसे लोग यहां तो फाइनली दोस्तों आज के इस वीडियो हैं बस इतना ही मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखें खुश रहें इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चनल को जरू सस्क्राइब करने थैंक यू फूर वाचेंग